हरियाणा सरकार जिला परिषद, ब्लॉक समिति और सरपंचों के चुनाव करवाने के लिए पूरी तरह से तैयार है। पंचायत चुनाव जल्द कराने और हरियाणा पंचायती राज एक्ट को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई के दौरान हरियाणा सरकार ने पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट में अपना पक्ष रखा। इस बारे में खास बातचीत की हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने हरियाणा के additional advocate general Ankur Mittal से।
हरियाणा पंचायती राज एक्ट को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर आज पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान क्या कार्रवाई हुई, इस समय मेरे साथ हैं हरियाणा के additional advocate general Ankur Mittal. इनसे जानते हैं कि आज अदालत में क्या कार्रवाई हुई है। जी।
हरियाणा पंचायती राज एक्ट के डिफरेंट प्रोविजंस जो अमेंडमेंट सरकार द्वारा 7 दिसंबर 2020 को की गई थी, उसको लेके 14 रिट पिटीशंस हाई कोर्ट में फाइल हुई थी। वो आज item number 213 honourable first DB में फिक्स थी। कोर्ट का बोर्ड हैवी होने की वजह से कोर्ट में सुनवाई साढ़े चार बजे तक चली। तो जब इन केसेस की बारी आई तो समय न होने के कारण इन केसों की सुनवाई आगे निश्चित की गई है। इसमें हमने कोर्ट को ये रिक्वेस्ट ज़रूर करी है कि हरियाणा सरकार इलेक्शंस कराने के लिए पूरी तरह से तैयार है। इन सभी केसेस के अंदर 8 जुलाई 2021 को एक स्टेटमेंट दी गई थी कि कोविड की सिचुएशन के मद्देनज़र हम अभी इलेक्शन नहीं करा रहे हैं। उसके बाद हमने सितंबर 2021 में ये एप्लीकेशन हाई कोर्ट में फ़ाइल कर दी थी कि हमें परमिशन दी जाए कि इसके हमें इलेक्शन कराने की परमिशन दी जाए। उस एप्लीकेशन पे भी अभी पेंडिंग है, इस पे दूसरी पार्टी की तरफ से रिप्लाई भी फाइल कर दिया गया है। तो हमारी रिक्वेस्ट के मद्देनज़र कि हरियाणा सरकार इलेक्शन कराने को तैयार है तो इन केसेस का जल्दी से जल्दी निपटारा किया जाए। कोर्ट ने हमें एश्योर किया है कि जो भी शॉर्टेस्ट पॉसिबल डेट कोर्ट के रोस्टर के मुताबिक अवेलेबल होगी, बोर्ड के मुताबिक अवेलेबल होगी, वो हमें दी जाएगी ताकि अगली तारीख पे जो भी हो इन केसेस का निपटारा किया जा सके।
मित्तल साहब, चुनाव जो पंचायती राज चुनाव होने हैं, वो किन किन पोस्टों पर होने हैं?
इसमें सरपंच के इलेक्शंस हैं, ब्लॉक समिति के इलेक्शंस हैं और जिला परिषद के इलेक्शंस हैं। इसमें हमने कुछ प्रोविजंस में अमेंडमेंट की थी, जिसमें सबसे मेजर अमेंडमेंट थी कि वुमेन को पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन हमने 50% दिया, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल की धारा के मुताबिक सेक्शन 9 जो हमारा हरियाणा पंचायती राज का एक्ट का प्रावधान है, उसमें विमेन रिप्रेजेंटेशन के बारे में ये कहा गया है कि उनका रिप्रेजेंटेशन एक तिहाई से कम नहीं होना चाहिए। विमेन रिप्रेजेंटेशन को इक्वल रिप्रेजेंटेशन देने के मद्देनज़र सरकार ने ये रिप्रेजेंटेशन 50% की है, जो मेजर चैलेंज है सभी का। उन्होंने कहा कि विमेन को आपने 50% पे क्यों रिस्ट्रिक्ट किया, तो इसके तहत हमने कोर्ट को रिक्वेस्ट की है। सभी जवाब कोर्ट में दाखिल हो चुके हैं, प्लीडिंग्स कंप्लीट हैं, जो भी प्रोविजंस हैं, जो भी जजमेंट्स हैं, वो हमने कोर्ट को सबमिट कर दी हैं।
एक रिक्वेस्ट ये की है कि हम इलेक्शन के लिए तैयार हैं। इलेक्शन कराने, इलेक्शन ऑलरेडी बहुत लेट हो चुका है, लेकिन क्योंकि निपटारा नहीं हो सका पिटीशंस का कोविड की वजह से, सो इसी वजह से हमारी रिक्वेस्ट की वजह से कोर्ट ने एक शॉर्ट डेट के लिए श्योर करते हुए अगली तारीख निश्चित की।
मित्तल साहब, याचिकाकर्ताओं ने क्या मांग की है अदालत से?
देखिए, चौदह पिटीशंस में से तेरह पिटीशंस में तो उन्होंने प्रोविजंस को चैलेंज किया। जैसे मैंने आपको बताया कि एक मेजर चैलेंज है कि विमेन रिप्रेजेंटेशन जो है वो फिफ्टी परसेंट क्यों की गई। जो दूसरा चैलेंज है, उन्होंने कहा कि शेड्यूल कास्ट रिजर्वेशन कैसे प्रोवाइड की जाएगी, इसके बारे में कोई मैनर हरियाणा सरकार की तरफ से निर्धारित नहीं किया गया, जो कि भी हमने कोर्ट को बताया कि इस संबंध में रूल्स ऑलरेडी बन चुके हैं, नोटिफाई हो चुके हैं, जिसमें पूरा जिसमें मैनर्स ऑलरेडी प्रोवाइड किया है। तीसरा चैलेंज ये है कि एससी रिजर्वेशन और जो बीसी रिजर्वेशन है उसके पैरामीटर्स अलग क्यों हैं। इसके बारे में भी हमने कोर्ट के आगे अपनी बात रखी है कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रावधान है कि जो एससी रिजर्वेशन है वो बीसी रिजर्वेशन को इक्वेट नहीं करती है, ये दोनों रिजर्वेशन ऑल टुगेदर डिफरेंट है। इसके अलावा सिमिलर तरह के और चैलेंजेस हैं। जो एक पिटीशन बचती है उसमें पिटीशनर याचिकाकर्ता की तरफ से ये रिक्वेस्ट की गई है कि हरियाणा सरकार को आदेश दिया जाए कि वो जल्दी से जल्दी इलेक्शन कराएं, क्योंकि हरियाणा सरकार क्योंकि हरियाणा में इलेक्टेड बॉडीज़ फरवरी 2021 से प्लेस पे नहीं है। तो इसी मद्देनज़र हमने, जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा कि कोर्ट को हमने यही रिक्वेस्ट की है कि इन मैटर्स का निपटारा किया जाए सो that कि हम इलेक्शंस को करा सकें और इलेक्टेड बॉडी अपनी जगह पे वापस आ सके।
ये थे मेरे साथ हरियाणा के एडिशनल एडवोकेट जनरल अंकुर मित्तल। इन्होंने बताया कि हरियाणा पंचायती राज एक्ट को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर आज सुनवाई हुई और हरियाणा सरकार ने अदालत में पक्ष रखा है कि चुनाव को जल्द करवाया जाए, क्योंकि पहले ही चुनाव लेट हो चुके हैं। Anil Kumar, total news, Chandigarh.